हे फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हो मूवीज टॉक शो चैनल, जिसमें आज मैं बात करने वाला हूं K.G.F chapter 2 के सबसे बड़े विलन ADHEERA के फर्स्ट लुक के बारे में। क्या एक्चुअल में ये लुक कैसा है और क्या इस लुक से फैंस की एक्साइटमेंट इस फिल्म को लेकर और भी ज्यादा बड़ी है या नहीं। तो चलिए उन्हीं सभी डिटेल्स पर बात करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, इस फिल्म के फर्स्ट लुक से ये बात तो कंफर्म होती है कि फिल्म की जो रिलीज डेट सेट की गई थी इसी साल 23 अक्टूबर की, वो पॉसिबल अब नहीं लग रही, क्योंकि ADHEERA के फर्स्ट लुक पोस्टर में कहीं पर भी फिल्म की ऑफिशियल न्यू रिलीज डेट को कंफर्म नहीं किया गया है, जिसका मतलब साफ है कि इस फिल्म की न्यू रिलीज डेट शायद इस साल की नहीं रहेगी, अगर ये सिचुएशन इसी तरीके की कोविड को लेकर हमारे इंडिया में रही तो। लेकिन ये बात पक्की है कि इस फिल्म को ऑफिशियली थिएटर्स में ही रिलीज किया जाएगा, ना कि किसी ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर। और अब बात करते हैं संजय दत्त के लुक ADHEERA पर, जिसके लुक की पूरी की पूरी इंस्पिरेशन रैग्नारोक के कैरेक्टर से ली गई है, जिसे हमने वाइकिंग की सीरीज में देखा है। और ये फिल्म के राइटर डायरेक्टर Prashant Neel का ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि फिल्म में ADHEERA के इस लुक को पूरी तरीके से इंस्पायर वाइकिंग की सीरीज रैग्नारोक के कैरेक्टर से लिया गया है। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी हिंट दिया है कि जिस तरीके का काफी ज्यादा ब्रूटल और खतरनाक वाइकिंग की सीरीज में रैग्नार का कैरेक्टर है, वैसा ही संजय दत्त के इस कैरेक्टर ADHEERA को भी प्रिपेयर किया गया है, जिसकी एक झलक इस फिल्म के छोटे से टीज पोस्टर से की गई थी। यानी कि ADHEERA की वो शॉट जो एक ऐसी सिचुएशन में खड़ी हुई है जहाँ हर तरफ हमें तबाही ही तबाही नजर आ रही है, जो ऑब्वियसली ADHEERA और उसके लोगों ने की है। इससे ये चीज साफ हो जाती है कि जितना खतरनाक कैरेक्टर फिल्म में यश का है यानी कि रॉकी भाई का, वैसा ही खतरनाक कैरेक्टर ADHEERA का भी है, जिसकी पूरी बैक स्टोरी के साथ साथ प्रेजेंट की डिटेल भी हमें इस फिल्म के चैप्टर 2 में मिलेगी। क्योंकि अगर देखा जाए तो फिल्म के फर्स्ट चैप्टर में हमें ना तो ADHEERA की शक्ल दिखाई गई थी और ना ही उसके किए गए काफी खतरनाक कारनामे, बस सारी चीजों को नरेट किया गया था, जिससे यही बात साफ तरीके से क्लियर हो रही थी फिल्म के चैप्टर 1 को देखकर कि रुद्रा से भी ज्यादा खतरनाक ADHEERA है, जो सिर्फ अपने भाई के कहने पर रुका था और अब उसका पूरा रास्ता साफ है, जिससे कि वो आकर अपना पूरा पूरा क्लेम K.G.F पर कर सकता है, जिस पर फिलहाल तो अभी राज करने के लिए रॉकी खड़ा हो चुका है। इसके अलावा आई थिंक एक महीने पहले रॉकी भाई यानी कि यश ने ये बात भी कंफर्म की थी कि फिल्म के एंड के बैटल सीक्वेंस को फिल्म में लगभग आधे घंटे के लिए डाला जाएगा, जो काफी ज्यादा वायलेंस से भरे हुए है, यानी काफी सारा खून खराबा हमें इस फिल्म के एंड बैटल में देखने मिलेगा, जो ऑब्वियसली रॉकी और ADHEERA के बीच होगी, जिनमें से कोई एक ही जीतेगा। और अब बात करें ADHEERA के लुक की और कुछ डिटेल्स के बारे में, तो ADHEERA का ये लुक जो हमारे सामने अभी प्रेजेंट किया गया है संजय दत्त के बर्थडे के टाइम पर, तो एक्चुअल में ये लुक पहले लीक हो चुका है करीब 2 महीने पहले, जिस टाइम पर उस पिक की कंफर्मेशन फिल्म की टीम की तरफ से नहीं की गई थी कि क्या हमें फिल्म में संजय दत्त इसी तरीके की कैरेक्टर के रूप में नजर आएंगे भी या नहीं। लेकिन फिर भी अब आप उस लुक को अभी के ऑफिशियल लुक से कंपेयर करो तो दोनों ही चीजों में कोई फर्क नहीं है, सिवाय इसके कि वो एक लीक इमेज है और अभी की रिलीज की गई ऑफिशियल। लेकिन दोनों ही लुक में हम संजय दत्त के कैरेक्टर को सच में बहुत ही ज्यादा खतरनाक देख रहे हैं, जो आई होप कि फिल्म में भी इसी तरीके का हो। खैर तो अब वेट करते हैं इस फिल्म के ऑफिशियल टीजर रिलीज होने का, जिसे देखने के बाद हमें ये हिंट मिल जाएगा कि संजय दत्त के कैरेक्टर ADHEERA को फिल्म में कितना ज्यादा खूंखार दिखाया जाएगा, जो चीज उसके लुक से मैच हो। और बात रही फिल्म के ट्रेलर टीजर की, तो फिल्म की रिलीज डेट के साथ साथ इस फिल्म के ऑफिशियल टीजर ट्रेलर की भी कंफर्मेशन अब तक नहीं की गई है। लेकिन कहीं ना कहीं शायद फिल्म की टीम को ये भरोसा है कि इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट यानी कि 23 अक्टूबर तक सिचुएशन ठीक हो जाएगी, जिस दिन इस फिल्म को ऑफिशियल रिलीज किया जाए। लेकिन अभी मैंने आपको बताया कि फिलहाल तो सिचुएशन ठीक होती हुई नजर नहीं आ रही है और ना ही इस फिल्म का इस ऑफिशियल रिलीज डेट पर रिलीज होना। तो अब आपकी क्या राय है संजय दत्त के इस खूंखार ADHEERA के लुक को लेकर, उस बारे में मुझे comment कर कर जरूर बताइएगा कि आपको संजय दत्त का ये ADHEERA का लुक कितना ज्यादा पसंद आया है। और इसके अलावा अगर आपको मेरा काम जरा सा भी पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। तो चलिए अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं मूवीज टॉक शो चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने उस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए वीडियो को लाइक, चैनल को Subscribe और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं सीधे आपसे किसी और दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।